DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees. Online admission open. Visit D P S Ajmer dot in.
Corona virus के प्रभाव के बीच बढ़ते दबाव के चलते केंद्र सरकार ने अब लॉकडाउन खोलने की तैयारी शुरू कर दी है। चार लॉकडाउन के बाद केंद्रीय गृह मंत्रालय ने शनिवार को नए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं और इन दिशा निर्देशों के साथ ही अब देश को अनलॉक करने की तैयारी शुरू हो गई है और अब लॉकडाउन को तीन चरणों में खोला जाएगा, जिसके लिए केंद्र सरकार ने लॉकडाउन 5.0 की गाइडलाइंस जारी कर दी है। लॉकडाउन 5.0 1 जून से 30 जून तक रहेगा। इसमें कंटेनमेंट जोन के बाहर सरकार की ओर से चरणबद्ध तरीके से छूट दी गई है। गाइडलाइंस के मुताबिक लॉकडाउन तीन फेज में खुलेगा। सरकार ने पहले फेज के तहत 8 जून से धार्मिक स्थल, होटल, सैलून, रेस्टोरेंट खोलने की इजाज़त दे दी है। हालांकि सरकार ने शर्तों के साथ इन्हें खोलने की अनुमति दी है। लॉकडाउन 4.0 की अवधि 31 मई को खत्म हो रही है। ऐसे में सरकार ने इसे और बढ़ा दिया है। दूसरे फेज के तहत स्कूल कॉलेज खोलने का फैसला केंद्र सरकार ने राज्यों पर छोड़ दिया है। जुलाई में राज्य इस पर फैसला लेंगे। देश भर में रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक कर्फ्यू लागू रहेगा, क्योंकि अभी तक ये शाम 7 से सुबह 7 बजे तक ही था। वहीं अब लोग एक राज्य से दूसरे राज्य भी जा सकेंगे। इसके लिए लोगों को अब किसी प्रकार के पास दिखाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। वहीं शॉपिंग मॉल्स को भी खोलने की इजाज़त दे दी गई है, लेकिन नए निर्देश के मुताबिक अब पहले प्रतिबंधित की गई सभी गतिविधियां चरणबद्ध तरीके से कंटेनमेंट जोन के बाहर के क्षेत्रों में खोली जाएगी, जिसमें पहले चरण में धार्मिक स्थल, होटल, रेस्टोरेंट, शॉपिंग मॉल 8 जून 2020 से खोलने की अनुमति दी गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय इसके लिए एक एसओपी भी जारी करेगा और उसी के मुताबिक इन जगहों को खोला जाएगा। वहीं दूसरे चरण में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की इजाजत के बाद स्कूल कॉलेज खोले जा सकते हैं। हालांकि पूरे देश में सीमित संख्या में गतिविधियां प्रतिबंधित भी रहेंगी, जिनमें अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें, मेट्रो रेल का संचालन, जिन, आ, cinema hall, gym, swimming pool, theatre, bar और ऑडिटोरियम, असेंबली हॉल बंद रहेंगे। लेकिन सरकार तीसरे फेज में इस पर भी फैसला ले सकती है। इसी के साथ गृह मंत्रालय के नए दिशा निर्देश में कहा गया है कि एक से दूसरे राज्य में जाने को लेकर जारी पाबंदियों को अब खत्म कर दिया गया है। वहीं राज्य में भी एक जिले से दूसरे जिले में जाने की इजाजत दे दी गई है। हालांकि इस दौरान लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। नए नियम के अनुसार अब कहीं आने जाने से पहले किसी से भी अनुमति लेने की जरूरत नहीं होगी। इसके साथ ही लॉकडाउन 5.0 में राज्य सरकारों को अधिक शक्तियां दी गई हैं। अब राज्यों की सरकार तय करेंगी कि कैसे राज्यों में बसें और मेट्रो सेवाएं शुरू करनी है। नए दिशा निर्देश में कहा गया है कि केंद्र सरकार ने प्रतिबंध हटा लिया है, लेकिन राज्य सरकार अपने स्तर पर पाबंदियां लगा भी सकती हैं। इसका अधिकार राज्य की सरकारों को दिया गया है। हालांकि इस पूरी गाइडलाइन के बाद अब मुख्यमंत्री ashok gehlot क्या सहूलियत राजस्थान को देंगे, ये देखना होगा। लेकिन इतना जरूर तय है कि अब सभी को कोरोना के साथ अपनी जीवन शैली में बदलाव लाने होंगे और अपनी सेहत का ध्यान भी खुद को ही रखना होगा।